हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं नबील। एप्पल ने एक नया बेटा वर्जन रिलीज किया है, ये है iOS 17.5 का beta 2। ये डेवलपर beta 2 है, पब्लिक beta 2 भी इसके साथ आपको देखने मिल जाएगा। इस अपडेट में क्या कुछ खास है, क्या नया है, क्या कुछ हमको देखने मिलने वाला है, वो सारी चीजें डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी थोड़े दिन में हमको iOS 17.5 का पब्लिक स्टेबल वर्जन भी देखने मिलेगा। तो बेटा वर्जन भी इंपॉर्टेंट होते हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। iOS 17.5 beta 2 का जो साइज है वो आया है 562.8 MB का मेरे iPhone 15 प्लस पे। तो हर फोन पे थोड़ा बहुत 19-20 आगे पीछे रहता है, लेकिन 550 से 600 MB के बीच का ये update size आपको देखने मिलने वाला है। इस अपडेट को करने से पहले iOS 17.5 ही था जो वर्जन था iOS का, क्योंकि जो बिल्ड नंबर है वो चेंज रहता है, वर्जन सेम रहता है। अवेलेबल फ्री स्पेस मेरे इस वाले फोन के अंदर 65.84 GB थी। ये 128 GB वाला iPhone है और मोडेम फर्मवेयर था 1.60.00। बिल्ड नंबर के एंड में बेटा 1 के आपको F देखने मिलता था और अपडेट के बाद यहाँ पे अगेन जो iOS version है वो तो सेम ही रहेगा, बिल्ड नंबर चेंज होगा। अवेलेबल फ्री स्पेस कुछ MB से घटी है, तो यहाँ पे कोई बड़ी बात नहीं, वापस आ भी जाता है। मोडेम फर्मवेयर देखेंगे तो यहाँ पे कोई भी चेंज जो है मोडेम फर्मवेयर के अंदर आपको देखने नहीं मिलने वाला है। और बिल्ड नंबर के अंदर चेंज है जिसके एंड में लेटर ई आ गया है। धीरे धीरे वो एक ही तरफ या बिना लेटर वाला अपडेट आएगा और फाइनल वर्जन आ जाएगा। अब इस वाले अपडेट के अंदर क्या कुछ नया है, क्या नए फीचर्स आए, वो एक एक करके चेकआउट करते हैं। बेटा 1 अगर आपने नहीं देखा तो देख लीजिए, उसमें भी कुछ नए फीचर्स आए हैं। उसके अलावा इसमें भी और नए फीचर्स आए हैं, लेकिन इसमें से काफी सारे फीचर्स जो है EU के लिए, यूरोपियन यूनियन के लिए है, वहां के लोगों के लिए, जहां पे साइड लोडिंग आया है। तो सबसे पहली चीज जो यूरोपियन यूनियन के लिए आई हुई है खासतौर पर वो है वेब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ऐप्स। तो यहाँ पे क्या होगा, जो यूरोपियन यूनियन में वेब डेवलपर्स है, ऐप डेवलपर्स है, वो अपने वेबसाइट के थ्रू भी आपको ऐप्स दे सकते हैं इंस्टॉल करने के लिए डायरेक्टली। मतलब कोई ऐप स्टोर की जरूरत नहीं, मार्केट प्लेस की जरूरत नहीं, डायरेक्टली उनके वेबसाइट से आप ऐप्स डाउनलोड कर पाएंगे। और कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने मिलेगा। मैं यहाँ पे जूम करके आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे वेबसाइट है, आपने ओपन किया, ये ऐप का वेबसाइट है, यहाँ पे इंस्टॉल कैंपिंग ऐप करके लिखा होगा, इस पर आप टैप करेंगे तो इसके बाद देखिए यहाँ पे जो है इस टाइप का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे लिखेगा ये वेबसाइट जो है वो बोल रही है कि would you like to install this app, तो आप इस पे इंस्टॉल कैंपिंग ऐप करेंगे और ये ऐप जो है आपके जो ऐप्स की लिस्ट है उसके अंदर ऐड हो जाएगा। प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे स्क्रीन टाइम के कुछ नए प्राइवेसी ऑप्शंस आपको देखने मिल रहे हैं, जिसके अंदर ऐप मार्केट प्लेस करके लिखा हुआ है। इसमें आप थर्ड पार्टी ऐप स्टोर से अलाउ करना चाहते, नहीं अलाउ करना चाहते ऐप इंस्टॉलेशन को, ये यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं और इसको आप सिक्योर भी रख सकते हैं ताकि कोई भी और जो है किसी वेबसाइट से कोई एप्लीकेशन को आपके फोन में साइड लोड ना करे। लेकिन ये भी यूरोपियन यूनियन के लिए, आप लोगों के लिए नहीं है, क्योंकि आपको अभी साइड लोडिंग मिला ही नहीं। पिछले वाले अपडेट के अंदर बेटा 1 के अंदर मैंने आपको बताया था कि सेटिंग्स में Battery में, Battery हेल्थ में यहाँ पे जो है कुछ अजीब सा टेक्स्ट आ रहा था, खास करके चार्जिंग ऑप्टिमाइजेशन के अंदर, तो वो यहाँ पे प्रॉब्लम जो है इन्होंने फिक्स कर दिया है। वापस जो ऑप्टिमाइज चार्जिंग 80% लिमिट और नन करके लिखा आ रहा है, तो ये एक बग था, छोटा सा एरर था, वो यहाँ पे फिक्स किया एप्पल ने। एप्पल का मेल ऐप अगर आप यूज करते हो तो इसके जो बैनर नोटिफिकेशन है वो सही से नहीं आ रहे थे, तो इसको भी जो है एप्पल ने सॉल्व कर दिया। बैनर नोटिफिकेशन मेल ऐप के आएंगे। कीबोर्ड से रिलेटेड एक प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स किया है। प्रॉब्लम क्या है अब समझ में नहीं आ रहा मुझे इसमें, लेकिन एनीवेज जेरूसलम अगर आप लिखते हो तो यहाँ पे जो है फिलिस्तीन का जो फ्लैग है वो आता था, तो अब यहाँ पे वो चीज़ जो है इन्होंने हटा दिया है। और यहाँ पे मैं आपको इसका स्क्रीनशॉट भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे प्रीवियस बेटा का था जहाँ पे जेरूसलम लिखा आता था और यहाँ पे पैलेस्टाइन का फ्लैग आता था, लेकिन अभी ये यहाँ से हट चुका है। और ये चीज़ अगर मैं चेक करूँ 17.4.1 जो स्टेबल वर्जन पे आप लोग चला रहे हो अपने फोन को, उसमें क्या ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो यहाँ पे ये भी देख लेते हैं, जेरूसलम डालते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आप फ्लैग जो है नहीं आ रहा है। और बेटा वन भी अगर आप चला रहे हो तो शायद वो चीज़ हट चुकी होगी यहाँ से। इक्वाडोर जो कंट्री है वहां से अगर आप हो या वहाँ पे कोई रह रहा है जहाँ से वीडियो देख रहा है, तो उनके लिए अच्छी न्यूज़ है कि अब आप एप्पल पे जो है वहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। पता नहीं इंडिया में कब आएगा एप्पल पे। और आखिर में ये चीज़ यहाँ पे आई है नोट्स ऐप के अंदर, जहाँ पे अगर आप ये टैग्स वाले सेक्शन में जाते हो तो यहाँ पे लिखा रहा है देखिए automatically organize notes by tags, checklist and more. तो यहाँ पे ये एक बता रहा है आपको कि इस तरीके से भी आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं टैग्स लगा के नोट्स को। तो ये सारे नए चीजें थे जो इस वाले अपडेट के अंदर आए हैं। पिछले वाले बेटा का जो है वीडियो आप देख सकते हो, उसमें भी काफी सारे नए फीचर्स आए, जैसे पॉडकास्ट में आप देख रहे हैं यहाँ पे कि बैकग्राउंड का कलर चेंज हो रहा है, ऐसे काफी सारे नए फीचर्स उसमें मैंने एक्सप्लेन किया है आपको। अभी फीडबैक ऐप में चलते हैं, यहाँ पे इसके रिलीज नोट जो है वो चेकआउट कर लेते हैं। नए रिलीज नोट्स भी आए हुए हैं। यहाँ पे जो कुछ एप्पल ने फिक्स किया है वो सारी चीजें मेंशन है। बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स थे वो एप्पल ने यहाँ पे फिक्स किया है और यहाँ पे रिजॉल्व इश्यूज भी जो है इन्होंने लिखा है। ये इशू यहाँ पे रिजॉल्व किया गया है, जहाँ पे टर्म्स ऑफ सर्विस बटन को अगर आप प्रेस करते तो आपका जो वो ऐप है सब्सक्रिप्शन स्टोर व्यू वो क्रैश हो जाता, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है। और यहाँ पे ऐड अ न्यू वॉलपेपर में कुछ भी कंटेंट नहीं आता था, तो ये भी यहाँ पे सॉल्व हो गया। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आप अपने फोन को रीबूट कर सकते हैं और लॉक स्क्रीन से फिर वॉलपेपर आपका चेंज होगा, जो कि नहीं हो रहा था पिछले बेटा में। रही बात स्टोरेज की, तो स्टोरेज भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे कुछ एमबी से स्टोरेज जो है हमारा घट गया था, क्या वो वापस आया या फिर और घटा और बढ़ा। यहाँ पे देख सकते हैं और कुछ एमबी से ये घट गया, लेकिन ये थोड़े दिन के बाद वापस आ जाता है, तो कोई इसमें इशू नहीं है। रही बात यहाँ पे iPhone स्टोरेज की, इसमें कोई इशू नजर आ रहा है क्या, तो वो भी देख लेते हैं, इसको भी लोड होने देते हैं। तो यहाँ पे सिस्टम डेटा भी नॉर्मल है 6.75 जीबी और यहाँ पे कोई इशू इसमें नजर नहीं आ रहा है, बिल्कुल सारी चीजें जो है ओके है इसके अंदर। अब Battery की बात कर लेते हैं, और Battery यहाँ पे बताने के लिए मैं अपना दूसरा फोन भी यहाँ पे लेके आ जाता हूँ, जो कि मेरा iPhone 14 प्रो मैक्स है। इसके अंदर भी आपको Battery में लेके चलता हूँ। इस पे भी मैंने सेम अपडेट जो है डाउनलोड इंस्टॉल किया है और 15 प्लस पे भी। तो यहाँ पे Battery हेल्थ में जाके देखिए 92% पे थी और 92% पे ही जो है हमारी Battery हेल्थ है। तो यहाँ पे Battery हेल्थ ड्रॉप नहीं हुई है, जो कि अच्छी बात है। और इसके अंदर भी आप देखेंगे Battery हेल्थ में तो Battery हेल्थ 100% पे है। बस ये फोन की जगह वो फोन इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि इसका साइकिल काउंट थोड़ा कम है, तो इसमें 100% रहेगी Battery हेल्थ। अब परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं। जनरल परफॉर्मेंस तो अच्छा है, लेकिन गीक बेंच स्कोर्स क्या बताते हैं वो भी देख लेते हैं। तो पिछला स्कोर था यहाँ पे 2602 6518 सिंगल और मल्टी कोर का, और आज है 2612 और 6621। तो मल्टी कोर स्कोर में थोड़ा सा यहाँ पे जो है इजाफा हुआ है, बड़ा है वो, तो अच्छी बात है। और अब तक का टॉप स्कोर इस वाले अपडेट का ही है, तो ये भी अच्छी चीज है। और यहाँ पे जीपीयू के स्कोर्स भी देख लेते हैं, तो इसकी हिस्ट्री में चलते हैं। पिछला स्कोर था 22,949 और आज का है 23,119, तो जीपीयू का स्कोर भी स्लाइटली बढ़ा ही है। तो पॉजिटिव साइड पे तो कोई टेंशन नहीं है, वैसे इतना कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन अच्छी बात है कि ऑन the positive side जा रहा है। इनफैक्ट अब तक के जितने भी जीपीयू स्कोर है उसमें टॉप का जीपीयू स्कोर आज का ही निकल के आया है। iOS 17.5 beta 2 के बाद बेटा 3 वाला जो अपडेट है ये आपको नेक्स्ट वीक में आपको ट्वेंटी थर्ड के आसपास जो है देखने मिल सकता है, या फिर उसके बाद सीधा आपको मई में ही देखने मिलेगा। उसका फाइनल स्टेबल वर्जन भी एक्सपेक्टेड मई में ही है। जो मेन चीज आने वाली दोस्तों वो आने वाली है जून में, जब आएगा डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी, और iOS 18 के पहले बेटा के साथ हम एक नए iOS version को एक्सपीरियंस करेंगे और उसके लिए मैं ज्यादा एक्साइटेड हूँ। अभी फिलहाल iOS 17 में ज्यादा कुछ बचा नहीं है, छोटे मोटे चेंजेस, छोटे मोटे रिफाइनमेंट्स, यही एप्पल ज्यादा कर रहा है। तो क्या आपको iOS 17.5 beta 2 के ऊपर अपने आईफोन्स को अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए? अगर आप बेटा 1 पे हो तो अपडेट करना चाहिए, बेटा 1 पे नहीं हो तो अपडेट करने की जरूरत नहीं है। 17.4.1 पे अगर आप हो तो उसी पे रहो, जब ये वाला अपडेट का फाइनल स्टेबल वर्जन आएगा उसके बाद आप अपडेट कर सकते हैं अपने iPhone को। यही दिखानी दोस्तों iOS 17.5 beta 2 की। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.